हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे कक्षा पाँचवीं की हिंदी की पुस्तक, जिसमें कुल आपको सत्रह पाठ दिए गए हैं, जिनके नाम इस प्रकार हैं। आप ध्यान से देखिए एक बार। हाँ जिसमें फ़र्स्ट है, हम भारत के भरत, जो एक कविता है। अब यहाँ देखेंगे आप, हम भारत के भरत, पाठ एक। अब भारत भारत हमारे देश का नाम है, आप जानते होंगे। और भरत, ये राजा दुष्यंत के बहुत ही प्रतापी वीर और बलशाली पुत्र थे, जिनका नाम था भरत। अब कविता पढ़ेंगे, ध्यान से देखिएगा और सुनिएगा। हम भारत के भरत खेलते शेरों की संतान से, संतान यानी औलाद। हम भारत के भरत खेलते शेरों की संतान से, यानी कि भारत के बच्चे शेरों की संतान से खेलने के काबिल है, हिम्मत वाले हैं। यहाँ के बच्चे इतने वीर हैं जो शेरों की संतान से, शेरों के बच्चों से खेलने से भी डरते नहीं हैं। कोई देश नहीं दुनिया में बढ़कर हिंदुस्तान से, यानी कि ऐसा कोई देश नहीं है जो हमारे हिंदुस्तान से बढ़कर हो। इस मिट्टी में पैदा होना बड़े गर्व की बात है, यानी कि हिंदुस्तान में पैदा होना, भारत में पैदा होना बड़े ही गौरव की बात है। साहस और वीरता अपने पुरखों की सौगात है। साहस और वीरता, यानी कि भारत के बच्चों में, भारत के लोगों में जो हिम्मत है, जो वीरता है, वो उनको उनके पूर्वजों से मिली हुई है। सौगात यानी भेंट, तोहफा, उपहार, जिसे आप इंग्लिश में कहते हैं गिफ्ट, वो तो ये गिफ्ट साहस और वीरता उनको उनके पूर्वजों से मिली हुई है। दूसरा पढ़ेंगे, ध्यान से देखिएगा। बड़ी बड़ी ज्वालाओं से कम नहीं यहाँ चिंगारियाँ, यानी कि कवि कहते हैं कि भारत के छोटे छोटे बालक बड़े वीर हैं, छोटी छोटी चिंगारियाँ भी बड़ी बड़ी ज्वालाओं से कम नहीं हैं, अर्थात यहाँ के छोटे बच्चे भी काफी बलशाली हैं। कांटे पहले फूल बाद में देती हैं फुलवारियाँ, फुलवारियाँ यानी बगीचा, तो यहाँ के बगीचा या जो पालन करता है, पालन करता भी कह सकते हैं। तो यहाँ के जो बगीचे हैं वहाँ पर पहले कांटे आते हैं और बाद में फूल मिलते हैं, यानी कि पहले अपन को मेहनत करनी पड़ती है, संघर्ष करना पड़ता है, उसके बाद हमें सफलता हासिल होती है। कभी दहकते कभी महकते, जीते मरते शान से, यानी कि हम लोग पहले अंगारों की तरह दहकते हैं और बाद में फूलों की भांति खिलते हैं, और हमारे हम अपने देश के लिए जी, जीते भी शान से है और शान से मर भी सकते हैं। कोई देश नहीं दुनिया में बढ़कर हिंदुस्तान से, ऐसा कोई देश नहीं है जो हमारे हिंदुस्तान से बढ़कर हो।
समझ गए स्टूडेंट्स? मैंने आपको इस पूरी कविता का सरलार्थ समझा दिया है। अगर आपको समझ में नहीं आया है तो आप इसको दोबारा और देखें। अब मैं आपको बता रही हूँ, आप इसको नोटबुक में कैसे उतारेंगी, क्योंकि नोटबुक तो बनानी पड़ेगी, स्कूल खुलेगी तब ज़रूरत होगी उसकी। तो सबसे पहले आप जो नोटबुक में रेड लाइन होती है उस पर आप लिखेंगे पार्ट एक। क्या लिखेंगे? पार्ट एक। जैसे कि ये आपकी नोटबुक है तो सबसे पहले आपको लिखना होगा यहाँ पर पार्ट एक। सफाई से लिखना है। उसके बाद आपको यहाँ पर डिस्टेंस लेकर यहाँ पे पाठ का नाम डालना होगा। जैसे आपके पाठ का नाम क्या है? हम भारत के भरत। तो मैं यहाँ लिखूंगी हम, बहुत ही सुंदर लिखना है, भारत। भारत क्या है? अपने देश का नाम। के भरत। भरत कौन है? अभी बताया था, राजा दुष्यंत के बहुत ही वीर पुत्र थे। इस तरह पाठ एक और यहाँ पे आ जाएगा आपका पाठ का नाम। ये होने के बाद आपको यहाँ पे डालनी होगी डेट और होमवर्क। इस तरह से होमवर्क लिखा। अभी आपको यहाँ पे डेट डालनी है जो इससे बाहर नहीं आनी चाहिए। उसके बाद आप यहाँ से कविता लिखनी शुरू करेंगे। जैसे कि ये चार लाइन है, एक दो तीन चार, तो आप यहाँ लिखेंगे एक दो तीन चार। आप लाइन छोड़कर भी लिख सकते हैं। उसके बाद आप जैसे यहाँ तक चार लाइन आ चुकी हैं तो आप थोड़ा डिस्टेंस लेंगे, दो लाइन छोड़कर आप इसके नीचे वाला पैराग्राफ जो मैंने आपको समझाया, ये वाला पैराग्राफ आप यहाँ लिख सकते हैं। आपको दोनों लिखने हैं एक ही पेज पर, लेकिन डिस्टेंस लेना है दो लाइन का। कितना लेना है? दो लाइन का। ये चार लाइन इस तरह इधर आ जाएगी और ये चार लाइन यहाँ आ जाएगी। आपको ये चित्र नहीं बनाना। समझ गए स्टूडेंट्स? और सफाई से करना है और लिखने के बाद इसको वापस से पढ़ना है और पढ़ते वक्त ध्यान रखना है कि ये चिन्हों का ध्यान रखें। ये चिन्ह है जिसका नाम है अल्प विराम। अल्प विराम यानी थोड़ा रुकना है। उसके बाद है ये चिन्ह पूर्ण विराम, यानी कि यहाँ ज़्यादा देर तक रुकना है। उसके बाद जैसे पुरखों, तो पुरखों पे देखिए बिंदु आया है। क्यों आया है? क्योंकि पुरखों बहुवचन है। जहाँ पे बहुवचन होगा वहाँ पर बिंदु आएगा। समझ गए? और जहाँ पर भी अल्प विराम लगा है वहाँ थोड़ा थोड़ा रुक कर पढ़ेंगे और जहाँ पूर्ण विराम है वहाँ ज़्यादा थोड़ा ज़्यादा रुकेंगे। समझ गए? आपको इस तरह से काम करना है और कॉपी को साफ सुथरा रखना है। धन्यवाद।